आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत है हमारे चैनल पर। आज के इस वीडियो में हम लोग एसएसटी के लिए प्रैक्टिस सेट थ्री है वो डिस्कस करने वाले हैं। दो प्रैक्टिस सेट हैं social science के लिए, वो आपके लिए पहले ही आ चुके हैं तो आप प्लेलिस्ट में जाके उनको देख सकते हैं। जूनियर एडेड का जो एग्ज़ाम होने वाला है तो ये उसके subject specific mock test paper है, जिनका सब्जेक्ट social science है उनके लिए ये पेपर है। तो चलिए शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए हुए। पहला प्रश्न है, हाल ही में हाल के वर्षों में भारत में कृषि वित्त का सबसे बड़ा स्रोत निम्नांकित में से कौन सा एक है? तो हाल के वर्षों में भारत में कृषि वित्त का सबसे बड़ा स्रोत है वो कौन सा है? राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, वाणिज्यिक बैंक। देखिए, कृषि क्षेत्र के लिए बहुत सारे जो फाइनेंस करने के लिए बहुत सारे संस्थान है वो अलग बनाए गए, जैसे क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक यानी आरआरबी है, और ये जो भूमि विकास बैंक हैं ये भी बनाए गए, एलडीए, एलडीबी और जो सहकारी बैंक हैं वो भी बनाए गए। लेकिन अभी भी जो कॉमर्शियल बैंक हैं वही ज़्यादा ऋण है वो कृषि को प्रदान करते हैं। तो ऑप्शन ए इसमें राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन ए। नेक्स्ट है, अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का प्रथम शिखर सम्मेलन निम्न निम्नलिखित में से किस शहर में हुआ था? तो अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का प्रथम शिखर सम्मेलन है वो कहाँ पर हुआ था? नई दिल्ली में हुआ था। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए, अंतर्राष्ट्रीय सौर जो गठबंधन है सौर ऊर्जा पर आधारित देशों का एक संगठन है जिसका शुभारंभ भारत और फ्रांस द्वारा, ध्यान देना है, भारत और फ्रांस दोनों की पहल से इसको 30 नवंबर 2015 को पेरिस में इसके बनाने की जो शुरुआत है वो हुई थी। इस गठबंधन का प्रथम शिखर सम्मेलन 11 मार्च 2018 को नई दिल्ली में संपन्न हुआ था और दूसरा शिखर सम्मेलन है वो 31 अक्टूबर 2019 को नई दिल्ली में ही संपन्न हुआ था। तो यानी पहला हुआ था 18 में, दूसरा हुआ 19 में, और इसका जो निर्माण है वो हुआ था 30 नवंबर 2015 को पेरिस सम्मेलन में। कॉप का पेरिस समिट हुआ था उसमें इसका निर्माण है वो हुआ था भारत और फ्रांस के सहयोग से। थ्री नंबर का प्रश्न है आपका, थर्टी एटवीं समांतर सीमा रेखा निम्नांकित में से किन दो देशों को विभाजित करती है? तो जो थर्टी एटवीं है ये अक्षांश जो है ये सीमा रेखा है उत्तरी कोरिया और दक्षिणी कोरिया के बीच में जो सीमा रेखा है वो उसका निर्धारण करती है। और थर्टी नाइन किसके बीच करती है? तो थर्टी नाइन, थर्टी नाइन वाला आपका राइट आंसर हो जाएगा। मतलब थर्टी नाइन जो सीमा समांतर सीमा रेखा है वो कनाडा और यूएसए के बीच में है। थर्टी एट आपकी उत्तरी कोरिया और साउथ अफ्रीका साउथ कोरिया के बीच में है। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश की प्रमुख वाणिज्यिक उपज है यानी कॉमर्शियल क्रॉप उत्तर प्रदेश की कौन सी है? फोर का राइट आंसर आपका ऑप्शन बी हो जाएगा, गन्ना कॉमर्शियल क्रॉप है यूपी की। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश में आंवला की पैदावार वाला प्रमुख जिला निम्नलिखित में से कौन सा है? वेरी इजी, ये प्रतापगढ़ है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। प्रतापगढ़ है, ये आंवले के लिए बहुत ही फेमस है। कुछ जो किस्म है आंवले की वो भी एग्जाम में पूछी जाती हैं, जैसे बनारसी, कृष्णा, नरेंद्र नाइन और नरेंद्र टेन। आजकल जो एग्जाम में पूछी जा रही है आंवले की जो किस्म है वो पूछी जा रही है नरेंद्र नाइन और नरेंद्र टेन, इसको आप याद कर लेना। नेक्स्ट है, सेंड्रोकॉटस से चंद्रगुप्त मौर्य की पहचान है वो किसने की थी? तो सेंड्रोकॉटस से चंद्रगुप्त मौर्य की पहचान है वो की थी विलियम जोन्स ने। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, विलियम जोन्स। देखो जो सेंड्रोकॉटस है इसकी पहचान चंद्रगुप्त मौर्य के रूप में विलियम जोन्स ने की और एरियन तथा प्लूटार्क ने चंद्रगुप्त मौर्य को एंड्रोकोटस के रूप में वर्णित किया है। ध्यान देना है, एरियन तथा प्लूटार्क ने एंड्रोकोटस और विलियम जोन्स ने सेंड्रोकोटस। तो यहाँ पे देखिए विलियम जॉन्स, जॉन्स में स आ रहा है, स से सेंड्रोकोटस, ऐसे याद कर लो। एरियन प्लूटार्क, तो इन्होंने एंड्रोकोटस बोला है, तो एरियन एंड्रो और प्लूटार्क कॉटस टा आ रहा है इसमें, तो इस तरीके से आप इसको कनेक्ट करके याद कर सकते हैं। नेक्स्ट है, भारत के कल्याणकारी राज्य होने का विचार पाया जाता है, तो भारत एक कल्याणकारी राज्य है, ये विचार पाया जाता है ए और सी दोनों में, संविधान की प्रस्तावना में और डीपीएसपी में, तो दोनों इसका राइट आंसर हो जाएगा ए और सी दोनों। नेक्स्ट है आपके लिए, प्रसिद्ध यूनानी राजदूत मेगस्थनीज भारत में किसके दरबार में आया था? तो प्रसिद्ध यूनानी राजदूत है मेगस्थनीज, ये आया था चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और इसने कौन सा ग्रंथ है, वो कौन सा बुक है जो लिखी, तो मेगस्थनीज ने इंडिका नामक बुक है जो लिखी है, जिसमें भारतीय समाज के बारे में लिखा गया है। नेक्स्ट है, खिलाफत आंदोलन का समर्थन किया था, तो खिलाफत आंदोलन का समर्थन करने वाले थे गांधी जी। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, गांधी जी। नाइन का right answer option D Gandhi ji. Next है, निम्न में से किसे भारतीय संविधान का संघीय लक्षण नहीं माना जाता? तो केंद्र राज्यों के बीच शक्ति का बंटवारा, ये तो संघीय लक्षण है। पूर्ण, पूर्ण रूप से लिखित संविधान, और ये भी संघीय लक्षण है। एकहरी नागरिकता, और तो एकहरी नागरिकता ये एक ही जो एकीकृत जो लक्षण होता है संविधान का वो है, न कि संघीय। और ऑप्शन डी ये भी संघीय जो लक्षण है वो माना जाता है। तो टेन का राइट आंसर आपका ऑप्शन सी हो जाएगा, एक और ही नागरिकता। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस मुगल सम्राट ने अंग्रेजों को बंगाल में शुल्क मुक्त व्यापार की सुविधा है वो प्रदान की थी? तो ग्यारह का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। ये फर्रुखसियर ने शुल्क मुक्त व्यापार की जो अनुमति है वो अंग्रेजों को दे दी थी। 1717 में फर्रुखसियर ने एक फरमान जारी कर दिया था जिसमें अंग्रेजों को 3000 वार्षिक कर देकर बंगाल में बिना अतिरिक्त चुंगी दिए व्यापार करने की अधिकार की पुष्टि है वो कर दी थी 1717 में। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित है? 1940 भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का लाहौर अधिवेशन 1931 राजगुरु को फांसी 1921 असहयोग आंदोलन का प्रारंभ 1920 रॉलेट सत्याग्रह। तो जिसमें जो सही डेट दी गई है 12 का आपका राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर। ये 1931 ये डेट आपकी सही है। बाकी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का लाहौर अधिवेशन है, ये उन्नीस सौ उनतीस में हुआ था। असहयोग आंदोलन का प्रारंभ में 1920 में होता है, रॉलेट सत्याग्रह 1919 में होता है। तो बाकी सबकी डेट है वो गलत दी हुई है। 1931 23 मार्च को राजगुरु भगत सिंह और सुखदेव इनको फांसी दे दी गई थी। नेक्स्ट है, निम्न अधोलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है? कैगा कर्नाटक, रावतभाटा राजस्थान, मुप्पांदल तमिलनाडु, एन्नौर मेघालय। तो थ्री थर्टीन का आपका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। एन्नौर आपका मेघालय में नहीं है। आप यहाँ शब्दों से भी इसका अंदाजा लगा सकते हैं। एन्नौर है, एन्नौर ईस्ट लैंग्वेज है ये, ये साउथ इंडिया में अक्सर आप पहचान लेंगे इसको। तो थ्री थर्टीन का राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन डी, एन्नौर आपका तमिलनाडु में है, न कि मेघालय में। नेक्स्ट है, भारतीय राष्ट्रीय ध्वज में चक्र किसका प्रतीक है? तो भारतीय भारतीय राष्ट्रीय ध्वज जो है उसमें चक्र प्रतीक है न्याय का। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसमें कितनी तीलियां हैं? तो 24 तीलियां हैं और इसका प्रारूप है वो अशोक के सारनाथ स्तंभ से बने सिंह से लिया गया है। नेक्स्ट है, राष्ट्रपति का रिक्त स्थान भर लिया जाना चाहिए। तो राष्ट्रपति का जो रिक्त स्थान है वो कितने समय के अंदर भर लिया जाना चाहिए? छः माह में। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, छः माह। भारत में शिक्षित मध्य वर्ग ने जो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में भारत का जो शिक्षित मध्य वर्ग था उसका नजरिया क्या था? तो इसमें पूछा है वो कि विद्रोह का विरोध किया, समर्थन किया, या तटस्थता है वो बनी रही, या देसी शासकों के विरुद्ध युद्ध किया। तो 16 का आपका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। इन्होंने तटस्थता बनाई रखी थी मध्य वर्ग ने। निम्न वर्ग की बहुत भागीदारी थी, लेकिन मध्य वर्ग की अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में बिल्कुल भागीदारी नहीं थी, मतलब बहुत कम थी, और जो उच्च वर्ग है उसकी तो थी ही नहीं बिल्कुल। तो यहाँ इस तरीके कंसेप्ट वाले सवाल हैं वो आ सकते हैं आपके, क्योंकि आपका सब्जेक्ट social science है। नेक्स्ट है, कूका आंदोलन को किस किसने संगठन संगठित है वो किया था? तो 17 का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, गुरु राम सिंह। कूका आंदोलन आपका पंजाब में हुआ था। Seventeen right answer Guru Ram Singh. ये इस कूका आंदोलन की शुरुआत है ये 1840 में हुई थी। 1840 में भगत जवाहरमल के द्वारा की गई थी। फिर बाद में जिसने मुख्यतः सियान साहब के नाम से पुकारा जाता था जवाहरमल को। इसका उद्देश्य सिख धर्म में प्रचलित बुराइयों और अंधविश्वासों को दूर कर इस धर्म को शुद्ध करना था। किंतु बाद में ये राजनीतिक आंदोलन में परिवर्तित हो गया, जिसका नेतृत्व है वो राम सिंह ने किया। और अठारह सौ बहत्तर में इस आंदोलन के नेता राम सिंह को रंगून निर्वासित कर दिया गया, जहाँ अठारह सौ पचासी में उनकी मृत्यु है वो हो गई। तो कुका आंदोलन आपका पंजाब से हो गया। एक आंदोलन है कुकी आंदोलन, तो ये किससे रिलेटेड है? ये नॉर्थ ईस्ट के किसी स्टेट से रिलेटेड है। आप कमेंट बॉक्स में बताना, आपको हिंट दे दी है। अट्ठारह देखते हैं, सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित है वो करना है। तो सूची एक में एक तरफ आपके आल्पस, बॉसजेस, विंध्य और फ्यूजियामा पर्वत श्रेणियों के नाम हैं और एक तरफ हैं आपके ये किस प्रकार के पर्वत हैं, भ्रंशोत हैं, ज्वालामुखी हैं, वलित हैं, अवशिष्ट हैं। तो देखिए यहाँ पे आपका अट्ठारह का राइट आंसर हो जाएगा। आल्पस तो आपका वलित पर्वत होता है, तो ए का तो आपका थ्री हो जाएगा, ए का आपका यहाँ पे मिलेगा थ्री के साथ में वलित पर्वत। और फ्यूजियामा आपका है ज्वालामुखी पर्वत, फ्यूजियामा ज्वालामुखी पर्वत, तो एक डी का यहाँ पे टू हो जाएगा। विंध्य रेंज कैसी है? तो विंध्य रेंज आपकी सी की राइट आंसर हो जाएगा, अवशिष्ट पर्वत। विंध्य रेंज आपकी पुराने पर्वत श्रेणियों में आती है वलित में। और वॉसजेस है ये किस तरीके का हो जाएगा? ये आपका भ्रंशोत पर्वत है, तो ये आपका सुमे-, सुमेलित है वो हो जाएंगे। अट्ठारह में फिर आपका राइट आंसर हो जाता है, देखते हैं अठारह ये सुमेलित हो रहा है, ए का थ्री, ए का थ्री इसमें है, बी का एक, बी का एक इसमें है, सी का फोर, सी का फोर इसमें है, डी का टू, तो बी ये आपका सुमेलित हो रहा है, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा एक भारतीय संविधान का दर्शन नहीं है? कल्याणकारी राज्य, समाजवादी राज्य, राजनीतिक समानता, साम्यवादी राज्य। तो भारतीय संविधान का दर्शन नहीं है तो साम्यवाद नहीं है। साम्यवाद को तो लोकतंत्र के लिए सबसे बड़ा खतरा माना जाता है, तो 19 का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। नेक्स्ट है, लोकसभा का नेता कौन है? लोकसभा का नेता कौन होता है? 20 का राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन बी प्रधानमंत्री। नेक्स्ट है, सतत विकास के लिए आवश्यक है जैव विविधता का संरक्षण, प्रदूषण का निरोध एवं नियंत्रण, निर्धनता को घटाना। तो देखिए सस्टेनेबल डेवलपमेंट के लिए, सॉरी सस्टेनेबल डेवलपमेंट के लिए ये सभी चीज़ें ज़रूरी होती हैं, ऑप्शन डी इसमें राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, विशाखा गाइडलाइंस किससे संबंधित हैं? देखिए ये विशाखा गाइडलाइंस हैं, ये कार्यस्थल पर महिला सुरक्षा से संबंधित गाइडलाइंस हैं, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। 22 राइट आंसर ऑप्शन सी। तो देखिए ये वैसे विशाखा गाइडलाइंस हैं, ये कब दी थी? सुप्रीम सुप्रीम कोर्ट ने इनको 1997 में दिया था, ध्यान देना है 1997 में। लेकिन इसको एक्ट कब आया था? इसको एक्ट के रूप में परिवर्तित किया गया था 2013 में। तो केवल गाइडलाइंस पूछी जाए और डेट पूछी जाए तो 1997 हो जाएगा, लेकिन ये एक्ट में कब परिवर्तित हो गई तो 2003 इसका राइट आंसर हो जाएगा। और ये कार्यस्थल पर महिला सुरक्षा से संबंधित है, ये भी ध्यान देना है, कार्यस्थल वर्किंग वर्किंग वुमेन की सुरक्षा के लिए है ये। नेक्स्ट है, हल्दी घाटी में युद्ध में महाराणा प्रताप की सेना के सेनापति कौन थे? तो हल्दी घाटी के युद्ध में महाराणा प्रताप की सेना के सेनापति जो थे, 23 का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, हकीम खान। और अकबर की सेना के सेनापति कौन थे? मानसिंह, इसी युद्ध में। नेक्स्ट है, सूची एक सूची दो से सुमेलित कीजिए और सूचियों के सूचियों के नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर है वो चुनिए। पल्लव, पांडव या, यादव और काकतीय। एक तरफ राजवंशों के नाम और एक तरफ राजधानियां, वारंगल, कांची, मदुरा, देवगिरी। तो देखिए यहाँ पे आपको देखना है पल्लवों की राजधानी क्या थी। पल्लवों की राजधानी थी कांची। ऑप्शन ए का सुमेलित होगा इसमें बी। पांड्यों की राजधानी कहाँ थी? तो मदुरा थी, और बी का हो जाएगा फोर थ्री। और सी देवगिरी के, देवगिरी कहाँ सम्मिलित हो रही है आपकी? तो यादव हैं वो देवगिरी के हो जाएंगे, सी का फोर हो जाएगा, काकतीय वारंगल। तो इस तरीके से ये सुमेलित हो रहा है। तो ए का दो इस दो में दिया हुआ है और बी का एक, बी का एक ये हो नहीं सकता, बी का तीन है और सी का फोर ये और डी का एक हो जाएगा, तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन संयुक्त राष्ट्र की सुरक्षा परिषद का स्थायी सदस्य नहीं है? तो संयुक्त राष्ट्र की सुरक्षा परिषद का स्थायी सदस्य नहीं है, 25 का राइट आंसर हो जाएगा जर्मनी। जर्मनी स्थायी सदस्य वो नहीं है, बाकी तीनों हैं वो स्थायी सदस्य हैं। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सीमेंट का मुख्य संगठक है? तो सीमेंट का जो मुख्य संगठक है 26 का राइट आंसर हो जाएगा चूना पत्थर, ऑप्शन बी। और जो सीमेंट उद्योग है इसको भारहासी उद्योग में रखा जाता है, भारहासी उद्योग में, इस तरीके से भी पूछा जाता है। नेक्स्ट है, भारत में किस राज्य में प्रदेश राजमार्ग की लंबाई सर्वाधिक है? तो प्रदेश राजमार्ग की लंबाई पूछी है, ना कि राष्ट्रीय राजमार्ग की। 27 का आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी महाराष्ट्र के राज्य जो प्रादेशिक यानी राज्य के राजमार्ग हैं वो महाराष्ट्र में सर्वाधिक हैं, लेकिन राष्ट्रीय राजमार्ग की लंबाई सर्वाधिक यूपी में है। तो प्रश्न के अनुसार आंसर चेंज हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सही सुमेलित है वो नहीं है? Diesel locomotive Varanasi, Indian telephone Raebareli, Bharat electronics limited Noida और तेल शोधन कार्य मथुरा। तो 28 का राइट आंसर आपका ऑप्शन सी हो जाएगा। भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड है ये नोएडा में स्थित नहीं है, बाकी सब सुमेलित हैं आपके। तो ये है कहाँ पर बाकी भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड? ये हरियाणा, पंचकुला हरियाणा, कोटद्वार उत्तराखंड, गाजियाबाद, तलोजा पुणे, इन सभी स्थानों पर है, नोएडा में नहीं है। तो ऑप्शन सी इसमें राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, कौन सी सही सुमेलित नहीं है? तो Sriharikota Andhra Pradesh, Thumba Kerala, Bhabha atomic research Karnataka, Pokhran Rajasthan. तो इनमें से कौन सुमेलित नहीं है? देखिए श्रीहरिकोटा है आंध्र प्रदेश में, थुम्बा केरल में है, भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर है ये आपका कर्नाटक में नहीं है, ये महाराष्ट्र में है। तो ऑप्शन सी इसमें राइट आंसर हो जाएगा।
क्योंकि इसमें पूछा है कौन सही सुमेलित नहीं है, तो Bhabha atomic research centre Karnataka में न होकर महाराष्ट्र में स्थित है। पोखरण आपका राजस्थान में, ये आपको पता ही होगा। नेक्स्ट है संगमरमर क्या है, तो संगमरमर क्या किस रूप से बनती है, तो ये कायांतरित चट्टान है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपका देखते हैं निम्नलिखित में से कौन भारत के प्राकृतिक बंदरगाह हैं? चेन्नई, कोच्चि, तूतीकोरिन, विशाखापत्तनम। तो थर्टी वन में आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। टू और फोर जो हैं आपके, तो कोच्चि और विशाखापत्तनम ये प्राकृतिक बंदरगाह हैं। यहाँ ये पूछता है प्राकृतिक बंदरगाह कौन से हैं, तो कोच्चि और विशाखापत्तनम ये आपके प्राकृतिक बंदरगाह हैं। नेक्स्ट है भूमध्य रेखा, कर्क रेखा और मकर रेखा तीनों में से, तीनों निम्न में से किस एक महाद्वीप से गुजरती हैं, तो ये अफ्रीका महाद्वीप से तीनों रेखाएँ वो गुजरती हैं। थर्टी थर्टी टू का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं भारत की स्वर्णिम चतुर्भुज योजना है वो जोड़ती है, तो स्वर्णिम चतुर्भुज योजना ये कौन से शहरों को जोड़ती है? दिल्ली, मुंबई, चेन्नई और कोलकाता को ये आपस में जोड़ती हैं। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है खेतड़ी, एक तरह जो साइट है यानी स्थान है उनके नाम है और एक तरफ आपके मिनरल्स के नाम है, कहाँ पे कौन से पाए जाते हैं, तो यहाँ पे आपको सुमेलित करना है। तो खेतड़ी ये तांबा यहाँ से निकलता है और सिंधु घाटी सभ्यता के समय से यहाँ से तांबा है वो निकाला जा रहा है। तो ए का तो हो जाएगा दो, ए का दो किसमें है, ए का दो इन, ए का दो इसमें है और इसमें है। नेक्स्ट आपका देखते हैं झरिया है, तो झरिया किसके लिए जिम्मे फेमस है, तो बी का हो जाएगा आपका, बी का हो जाएगा आपका तीन, झरिया कोयला के लिए है, सिंहभूमि लोहा के लिए है, तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ए का टू, बी का थ्री, सी का वन, यानी खेतड़ी तांबा, झरिया कोयला, सिंहभूमि लोहा। थर्टी फोर और सिंहभूमि कहाँ पर है? सिंहभूमि भी झारखंड में है, झरिया भी झारखंड में है, खेतड़ी राजस्थान में है। नेक्स्ट है निम्न में से कौन सी दक्षिण अटलांटिक महासागर की शीतल धारा है? कोल्ड करंट है उसके बारे में पूछा है। थर्टी फाइव का राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा आपका। कौन सी कोल्ड करंट है? ऑप्शन बी बेंगुला धारा है, ये कोल्ड करंट आती है। बाकी कनारी धारा, अंगुलास धारा, ब्राजील धारा ये आपकी गर्म जल धाराएँ हैं। नेक्स्ट है निम्न में से कौन एक भारत की सबसे पुरानी तेल शोधन इकाई है? तो सबसे पुरानी जो तेल शोधन इकाई है वो है option B thirty six right answer option B Digboi. Digboi कहाँ पर है? असम में है। और थर्टी सेवन किस महाद्वीप में एटलस पर्वत है वो स्थित है?
तो एटलस पर्वत स्थित है, ये अफ्रीका महाद्वीप में है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए इसमें डिगबोई की स्थापना ये कब हुई थी? 1901 में हुई थी, इसलिए सबसे पुराना है। जो कोयली है, ये कोयली कहाँ पर है? ये गुजरात में है, इसकी स्थापना उन्नीस सौ पैंसठ में हुई। हल्दिया है, ये पश्चिम बंगाल में है, इसकी स्थापना 1975 में हुई। और मथुरा है, ये इसकी सबसे बाद में हुई है उन्नीस सौ बयासी में। तो सबसे पुराना डिगबोई है और इनमें जो सबसे बाद का है वो वो मथुरा है। नेक्स्ट है किस महाद्वीप, ये तो बता ही दिया अफ्रीका में है ये एटलस पर्वत। नेक्स्ट देखते हैं, सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित करना है। तो एक तरफ देश के नाम दिए और एक तरफ राजधानी। तो ब्राजील की राजधानी क्या है? ब्राजील की राजधानी है ब्राजीलिया। तो ए का दो हो जाएगा, ए का दो थर्टी एट, ए का इसमें दो हो जाएगा। और क्यूबा की राजधानी क्या है? क्यूबा। और केन्या की यहाँ पे नैरोबी हो जाएगी, सी का फोर हो जाएगा, सी का फोर हो जाएगा, ए का दो हो जाएगा। तो ए का दो किसमें है? ए का दो इसमें है और सी का फोर इसमें दिया नहीं है, तो ए का दो इसमें भी है, बी ऑप्शन बी में, सी का फोर इसमें भी है, तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है भारत में जूट का सर्वाधिक क्षेत्रफल है। तो जूट का सर्वाधिक क्षेत्रफल भारत में किस स्टेट में है? पश्चिम बंगाल में। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। फोर्टी है यहाँ पे। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन, स्थानीय सरकारें आधार हैं, तो ये लोक लोकतंत्र का आधार है, यानी ग्रास रूट लेवल पर डेमोक्रेसी के लिए आ, कौन सी सरकारें हैं वो होती हैं, तो वो स्थानीय सरकारें यानी पंचायती राज व्यवस्था होती है। नेक्स्ट है निम्न में से किस नगर को पूर्व का मैनचेस्टर है वो बोला जाता है? फोर्टी वन का राइट आंसर हो जाएगा ओसाका। ओसाका जापान में है और ये सूती वस्त्र के लिए फेमस है। नेक्स्ट है निम्न में से महाद्वीपों में से कौन सा गोंडवाना लैंड का भाग नहीं है? तो इनमें से कौन सा गोंडवाना लैंड का भाग नहीं है? फोर्टी टू का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए उत्तरी अमेरिका। ये किसका भाग है? ये अंगारा लैंड का भाग है। नेक्स्ट है लोकप्रिय प्रभुसत्ता क्या है? फोर्टी थ्री, तो लोकप्रिय प्रभुसत्ता है जनता के प्रतिनिधि, जनता के प्रतिनिधि का प्रभुत्व, ऑप्शन बी। नेक्स्ट है आपका फोर्टी फोर, निम्न में से कौन सा भारत में मुद्रास्फीति के प्राकलन की सबसे प्रचलित माप है? यानी इन्फ्लेशन की सबसे प्रचलित माप क्या है? फोर्टी फोर का राइट आंसर हो जाएगा थोक मूल्य सूचकांक यानी होलसेल प्राइस इंडेक्स है, W T P W P I है, वो आपके मुद्रास्फीति के प्राकलन की सबसे प्रचलित माप है। प्रचलित माप पूछा है, उपयुक्त माप पूछा जाता तो हो सकता है आंसर चेंज हो जाता, लेकिन प्रचलित यही है। नेक्स्ट है लोकतांत्रिक केंद्रीकरण किसकी महत्वपूर्ण विशिष्टता है? तो ये लोकतांत्रिक राज्य की है, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। साम्यवाद की तो हो ही नहीं सकती है, ये तो डेमोक्रेसी से इसका दूर दूर तक नाता नहीं होता। समाजवाद में भी फुल डेमोक्रेसी नहीं होती, सर्वसत्तावाद तो ये तो होती नहीं, तो ऑप्शन ए इसमें राइट आंसर हो जाएगा।
लेकिन यहाँ पे पूछा है केंद्रीकरण, 45 शब्द पे ध्यान देना है, केंद्रीकरण। तो केंद्रीक विकेंद्रीकरण मैंने यहाँ पे पढ़ा तब लोकतांत्रिक होगा, लेकिन लोकतांत्रिक केंद्रीकरण पूछा है तो समाजवाद हो जाएगा। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है 1991 में नई आर्थिक नीति में अपनाई गई जिसकी मुख्य रणनीति थी, तो क्या रणनीति थी? ये सभी रणनीतियां थी एलपीजी रिफॉर्म की, और ऑप्शन डी इसमें राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है राष्ट्रीय धरोहर विकास एवं संवर्धन योजना यानी हृदय संबंधित है, तो हृदय का संबंध किससे है? 47 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, सांस्कृतिक विरासत शहरों के संरक्षण से। 47 सांस्कृतिक विरासत शहरों के संरक्षण से। टोटल इसमें आपके 12 शहर हैं और उनका नाम यहाँ पे बताती हूँ आपको। वाराणसी, मथुरा, अमृतसर, वारंगल, अजमेर, अमरावती, गया, कांचीपुरम, वेलाकन्नी, बादामी, द्वारका और पुरी को इसमें शामिल किया गया है। उत्तर प्रदेश के इसके इसमें दो शहर शामिल हैं, वाराणसी और मथुरा। इन दोनों को पूछता है हृदय में यूपी के कितने शहर शामिल हैं, तो दो, वाराणसी और मथुरा। पंजाब का अमृतसर है, वारंगल आंध्र प्रदेश का है, राजस्थान और अमरावती तेलंगाना का है, और अजमेर है राजस्थान का है, गया बिहार से है, कांचीपुरम तमिलनाडु से है, बादामी आपकी ये भी बादामी की गुफाएं ये महाराष्ट्र से हो जाएंगी, पुरी आपका उड़ीसा से हो जाएगा। नेक्स्ट है देश में नागरिक सुरक्षा को पुनर्जीवित करने के लिए किस पंचवर्षीय योजना में सौ करोड़ सौ करोड़ की एक योजना है वो लागू की गई थी? 48 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना में। नेक्स्ट है हाल ही में किस कंपनी को संयुक्त राज्य अमेरिका और कुछ अन्य देशों ने राष्ट्रीय सुरक्षा को खतरे के रूप में नामित कर दिया है, उसके 5G trial पर रोक है वो लगा दी है? तो 49 का यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा हुआवेई ऑप्शन, ये चाइनीज़ कंपनी है हुआवेई, और इसको ट्रंप ने इस पर रोक लगा दी थी। नेक्स्ट है भारत के 10 लाख या अधिक जनसंख्या वाले नगरों में उत्तर प्रदेश के कितने नगर हैं वो सम्मिलित हैं? ये बड़ा फेवरेट सवाल है, यूपी में इसको बहुत पूछा जाता है। 50 का राइट आंसर आपका हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन सी, 7 शहर हैं। 10 लाख या उससे अधिक की जनसंख्या वाले जो नगर हैं देश में उसमें यूपी के 7 शहर शामिल हैं। 50 राइट आंसर ऑप्शन सी 7। और ये कौन से शहर हैं? तो ये हैं कानपुर, लखनऊ, आगरा, गाजियाबाद, वाराणसी, मेरठ, इलाहाबाद, ये सभी सात दस लाख से ऊपर जनसंख्या वाले शहर हैं। नेक्स्ट है जिला प्रशासन निम्न में से कौन सी नागरिक सुविधाएं प्रदान करता है? तो सड़क, शिक्षा, सड़कों का रखरखाव। फिफ्टी वन का राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन डी, ये सभी जिला प्रशासन के अंतर्गत आते हैं। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से किस पाकिस्तानी नागरिक को भारत सरकार द्वारा भारत रत्न से सम्मानित किया गया था? तो खान अब्दुल गफ्फार खान, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये लाल कुर्ती आंदोलन के लिए फेमस थे और इनको सीमांत गांधी भी बोला जाता है।
नेक्स्ट है, हाल ही में किस हम भारत चीन सीमा संघर्ष को लेकर पेंगोंग सो झील चर्चा में रहा, यह झील स्थित है। तो ये झील स्थित है लद्दाख क्षेत्र में, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय पर्यावरण पर्यावरण अभियांत्रिकी शोध संस्थान यानी नीरी कहाँ पर है? तो नीरी नागपुर में है, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। वायु क्या है? वायु यौगिक है, तत्व है, मिश्रण है या विद्युत अपघट्य है? तो क्या है? 55 का राइट आंसर हो जाएगा, वायु एक मिश्रण है, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, सिंधु घाटी सभ्यता का पत्तन नगर था यानी पोर्ट नगर कौन सा था? लोथल, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, एनजीटी भारत सरकार द्वारा स्थापित किया गया था 2010 में, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, अश्वघोष किसका समकालीन था? तो अश्वघोष जो समकालीन था वो कनिष्क का, कुषाण वंश का शासक था कनिष्क, उसके समकालीन था अश्वघोष, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है 59, जैविक एवं अजैविक संगठनों के मध्य बिचौलिए का कार्य करते हैं तो कौन करते हैं? 59 में आपका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, उत्पादक। नेक्स्ट है 60, निम्नलिखित में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? राष्ट्रीय राजधानी रा, राजाजी राष्ट्रीय उद्यान हाथी, पेरियार राष्ट्रीय उद्यान हंगुल, मानस राष्ट्रीय उद्यान हाथी और दुधवा राष्ट्रीय उद्यान टाइगर। तो इनमें कौन से किसी स्पेसिफिक जो इसमें जो जानवर है उसके संरक्षण से रिलेटेड राष्ट्रीय उद्यान है वो पूछा है, तो उनमें कौन सही सुमेलित नहीं है उसको पूछा है। तो 60 का राइट आंसर हो जाएगा पेरियार। पेरियार राष्ट्रीय उद्यान में हंगुल है वो नहीं मिलते, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है? नगवा, एक तरफ नगर या कस्बा है, दूसरी तरफ नदी है, तो बिठूर गंगा, गोरखपुर राप्ती, जौनपुर सई और कौशाम्बी यमुना। तो इनमें कौन सही सुमेलित नहीं है? 61 का राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन सी जौनपुर है, ये सई नदी के तट पर स्थित नहीं है, तो ये किस नदी के तट पर स्थित है? ये गोमती नदी के तट पर है। सई नदी के तट पर है वो प्रतापगढ़ है, प्रतापगढ़ से होकर सती सई नदी है वो गुजरती है। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश में कौन सा जिला अवनालिका अपरदन से सर्वाधिक प्रभावित है? तो इटावा है, चंबल इसी तरह का अपरदन है वो करती है, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा 62 इटावा। नेक्स्ट है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? एक तरफ संस्थान और एक तरफ स्थान। भारतीय सब्जी अनुसंधान संस्थान वाराणसी, केंद्रीय उपोष्ण उद्यान अनुसंधान संस्थान श्रीनगर, भारतीय गन्ना अनुसंधान संस्थान लखनऊ, भारतीय दलहन अनुसंधान संस्थान कानपुर। तो 63 का आपका राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन बी, केंद्रीय उपोष्ण उद्यान अनुसंधान संस्थान है, ये श्रीनगर में नहीं, ये लखनऊ में स्थित है, इसलिए ये गलत है।
नेक्स्ट है, राष्ट्रीय महिला कोष की स्थापना है वो कब की गई थी? 64 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी 1993 में राष्ट्रीय महिला कोष की स्थापना है वो की गई थी। 65 है यहाँ पर, जो कला शैली भारतीय यूनानी आकृति का सम्मिश्रण है उसे कहते हैं, तो उसे गांधार शैली कहते हैं। इसमें हेलेनिस्टिक कला और भारतीय कला इन और एक और कला है सेलेनिस्टिक, इन सब का मिश्रण है वो गांधार शैली में मिलता है। नेक्स्ट है आपका, भारत में सर्वप्रथम सांकेतिक मुद्रा का प्रचलन किया था। सांकेतिक मुद्रा मुद्रा का प्रचलन है वो किसके समय किया गया? 66 का राइट आंसर हो जाएगा मोहम्मद बिन तुगलक। इसने चीनी, चीन का एक शासक था, उसके, उसको फॉलो करते हुए इसने सांकेतिक मुद्रा का प्रचलन है वो किया था। नेक्स्ट है, यदि दो स्थानों की स्थिति 90 डिग्री देशांतर का अंतर है तो दोनों स्थानों के बीच समय में अंतर हो जाएगा कितना? 67 का राइट आंसर हो जाएगा 90 डिग्री देशांतर का अंतर होने पर छः घंटे का अंतर है टाइम में हो जाएगा। नेक्स्ट है, सूर्य की ऊर्जा उत्पन्न होती है तो नाभिकीय संलयन के द्वारा उत्पन्न होती है। 68 का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, हाइड्रोजन का नाभिकीय संलयन। नेक्स्ट है, भारतीय घास चारा अनुसंधान संस्थान झांसी में स्थित है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है, झांसी। नेक्स्ट है, गुप्त संबंध की स्थापना है वो किसके द्वारा की गई? संबंध की स्थापना नहीं, शुरुआत होती है तो किसके द्वारा की गई थी? सेवेंटी का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, चंद्रगुप्त फर्स्ट। नेक्स्ट है, योग दर्शन के प्रतिपादक हैं तो पतंजलि हैं, ये योग दर्शन के प्रतिपादक हैं, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, सेवेंटी टू नंबर का सवाल है, पुराणों का अध्ययन करने वाला प्रथम मुसलमान कौन था? तो पुराणों का अध्ययन करने वाला था अलबरूनी, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये पुराण तहकीक हिंद यानी भारत के बारे में जानकारी, खोज, ये सब है, तो ये अलबरूनी ने हम पुराण और सारे जो अब ग्रंथ हैं उनको पढ़कर ही भारत के बारे में लिखा था। नेक्स्ट है, और सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित करना है, एक तरफ लेखक और एक तरफ उनकी रचनाएं। तो जियाउद्दीन बर्नी, हसन निज़ामी, मिन्हाज सिराज, अय्या बिन अहमद और एक तरफ तारीख़ मुबारक शाही, तबकात नासिरी, तारीख़ फिरोज शाही, ताजुल मासिर और तबकात अकबरी। 73 में आपको ये सही इनको सुमेलित करना है। तो इसमें जो राइट आंसर आपका हो जाएगा जियाउद्दीन बर्नी ने लिखी थी तारीख़ फिरोज शाही, ए का थ्री हो जाएगा। ताजुल मासिर है ये किसने लिखी? तो ताजुल मासिर है हसन निज़ामी की, हसन निज़ामी बी का फोर हो जाएगा। और इसमें जो मिन्हाज सिराज ने तबकात नासरी लिखी है, तबकात नासरी यानी सी का टू हो जाएगा। और अय्या बिन अहमद सरहिंदी की जो रचना है तारीख़ मुबारक शाही, यानी ऑप्शन डी का डी का जो है ए हो जाएगा। तो इसमें जो राइट आंसर आपका हो जाएगा यानी of seventy three right answer option D.
नेक्स्ट है, अकबर का मकबरा कहाँ पर है? सिकंदरा, जहांगीर का मकबरा शाहदरा, शेख सलीम चिश्ती का मकबरा फतेहपुर सीकरी, शेख निज़ामुद्दीन औलिया का मकबरा अजमेर। तो इनमें कौन सही सुमेलित नहीं है? तो इनमें जो सही सुमेलित नहीं है सेवेंटी फोर का आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। शेख निज़ामुद्दीन औलिया अजमेर में नहीं है, दिल्ली में है, तो इसमें राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। जहांगीर का मकबरा सादा शाहदरा लाहौर में ही एक जगह है, वहाँ पर है, तो इसलिए इसमें कंफ्यूजन मत होना, आपको लगेगा लाहौर में है जहांगीर का, लेकिन शाहदरा लाहौर में ही जगह है, वहीं पर है इसका मकबरा। नेक्स्ट है, मध्यकाल में बटाई शब्द का अर्थ था, तो मध्यकाल में बटाई शब्द का अर्थ क्या था? ऑप्शन बी हो जाएगा, लगान निर्धारण का एक तरीका था। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा एक वायु प्रदूषण के जैविक सूचक का कार्य करता है? तो ये करता है lichen, option A, seventy six right answer option A. Next है, बाल गंगाधर तिलक को अशांति का जनक कहा था वैलेंटाइन सिरोल ने, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, भारत में प्रोजेक्ट प्रोजेक्ट टाइगर प्रारंभ कब किया गया था? 78 का आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। सेवनटीन नाइनटीन सेवेंटी थ्री में प्रोजेक्ट टाइगर है वो शुरू हुआ था और 1993 में एलिफेंट प्रोजेक्ट है वो शुरू हुआ था। नेक्स्ट है, निम्नलिखित क्रांतिकारियों में कौन काकोरी षड्यंत्र केस से जुड़ा नहीं था? राम प्रसाद बिस्मिल, रोशन सिंह, भगत सिंह, अशफाक उल्ला खान। 79 का आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी भगत सिंह। मगध की प्रारंभिक राजधानी थी, तो मगध की प्रारंभिक राजधानी थी गिरिव्रज राजगृह, ऑप्शन सी। नेक्स्ट है, स्यादवाद स्यादवाद का सिद्धांत है वो किससे संबंधित है? तो 81 में राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, स्यादवाद जैन धर्म से संबंधित है। नेक्स्ट है आपका 82, आधारभूत उद्योग या कोर उद्योग में किसे सम्मिलित नहीं किया जाता? तो आधारभूत उद्योग यानी कोर उद्योग आपके टोटल 8 उद्योग हैं, इनमें से कौन सा उसमें सम्मिलित नहीं है? तो कृषि उत्पादन है ये संबंधित नहीं है, बाकी विद्युत, कच्चा तेल, कोयला, सीमेंट ये आपके आठ आधारभूत राज्यों में ही आते हैं। 83 भारत छोड़ो प्रस्ताव पारित होने के बाद गांधी जी को कैद किया गया था, तो ये कहाँ पर कैद किया गया था? 83 का राइट आंसर हो जाएगा आगा खां पैलेस, ये गांधी जी को यहाँ पे रखा गया था और अहमदनगर के किले में जवाहरलाल नेहरू को रखा गया था। नेक्स्ट है, अखिल भारतीय किसान सभा के प्रथम सत्र की अध्यक्षता किसने की थी? तो अध्यक्षता है वो स्वामी सहजानंद ने की थी, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। और जो सचिव थे वो एन जी रंगा थे। नेक्स्ट है, निम्न में कौन एक स्वराज पार्टी से संबंधित नहीं है? Motilal Nehru, C R Das, N C Kelekar, Rajendra Prasad. तो 85 में राइट आंसर है ऑप्शन डी हो जाएगा। राज, राजेंद्र प्रसाद है ये स्वराज पार्टी से संबंधित नहीं है, बाकी सी आर दास और मोतीलाल नेहरू संबंधित थे, लेकिन केलेकर हर बुक में नहीं लिखा है, लेकिन केलेकर भी थे, तो ये दोनों सही है। नेक्स्ट है, निम्न में से किसने गांधी जी के नमक आंदोलन में भाग लिया था? सरोजनी नायडू, राजकुमारी अमृता कौर, कमला देवी चट्टोपाध्याय, उपयुक्त में सभी। तो 86 में राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, इन सभी ने लिया था सविनय अवज्ञा आंदोलन में भाग।
नेक्स्ट है, भाषाई आधार पर राज्यों का पुनर्गठन किस वर्ष किया गया था? 87 1956 में इनका भाषाई आधार पर पुनर्गठन है वो किया गया था। नेक्स्ट है, भारतीय गणराज्य के संविधान का कौन सा अनुच्छेद व्यक्ति की प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता के संरक्षण से संबंधित है? 88 का राइट आंसर हो जाएगा आर्टिकल 21। सब कुछ जो आप समझ सकते हैं व्यक्ति के जीवन से संबंधित चीज़ें हैं, व्यक्तिगत जीवन से, वो आर्टिकल 21 में ही सम्मिलित हो जाती हैं। नेक्स्ट है, खजुराहो मंदिर स्थापत्य के निर्माण में सहयोगी थे, तो ये थे चंदेल। ये इंपॉर्टेंट है, इसको बहुत पूछता है हर एग्जाम में, मतलब चंदेल वंश से सवाल आता ही है। 89 right answer option A Chandel. Next है 90 पंचायत के चुनाव कराने हेतु निर्णय किसके द्वारा लिया जाता है? 90 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी राज्य सरकार के द्वारा। नेक्स्ट, भारत में मौलिक अधिकारों के संबंध में निम्न वक्तव्यों पर विचार कीजिए। ये राज्य कृत्य के विरुद्ध एक गारंटी है, संविधान के भाग तीन में सूचीबद्ध हैं, सामाजिक आर्थिक राजनीतिक न्याय सुनिश्चित करते हैं और संयुक्त राज्य अमेरिका के अधिकारों में अधिकारों के बिल की भांति नहीं है। तो इनमें से सही सही कौन से हैं? 91 में आपका जो राइट आंसर हो जाएगा, 91 का राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन ए, एक और दो, दो सही हैं। नेक्स्ट है, पंचायत के चुनाव कराने हेतु निर्णय किसके द्वारा लिया जाता है? तो ये रिपीटेड सवाल हो गया। पंचायत के चुनाव कराने का जो निर्णय है वो लिया जाता है राज्य सरकार के द्वारा। 93 न्याय दर्शन को प्रचारित किया था, न्याय दर्शन का प्रचारण है वो किसके द्वारा किया गया? गौतम के द्वारा, ऑप्शन बी। 94 2021 की जनगणना स्वतंत्र भारत की कौन सी जनगणना है? ये जनगणना बहुत इंपॉर्टेंट है। 94 का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, स्वतंत्र भारत की आठवीं है। ठीक है, स्वतंत्र भारत की आठवीं है और वैसे पूछी जाएगी तो अलग आंसर हो जाएगा। और इसका स्लोगन क्या है और इसमें क्या क्या कौन से पैरामीटर वो यूज़ किए जा रहे हैं पूछे जा सकते हैं। और यहाँ पर जो एमएसएमई की जो डेफिनेशन है उसको चेंज किया गया है, तो इसमें जो लघु उद्योग है यानी स्मॉल है उसकी डेफिनेशन क्या की गई है? 95 का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। 10 करोड़ रुपए का निवेश और 50 करोड़ का टर्नओवर होगा, चाहे वो सेवा सर्विस सेक्टर का हो या यानी गुड सेक्टर का हो, तो दोनों में ही एक ही परिभाषा है वो कर दी गई है, तो सी ही इसमें राइट आंसर हो जाएगा, पहले अलग अलग थी। नेक्स्ट है, जिले का सर्वोच्च रैंकिंग वाला पुलिस अधिकारी होता है, तो 96 का राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन बी पुलिस अधीक्षक। नेक्स्ट है आपका, भारत में सर्वाधिक दिव्यांग आबादी किस राज्य में पाई जाती है? तो 97 का राइट आंसर उत्तर प्रदेश। जाहिर सी बात है टोटल जनसंख्या इतनी ज़्यादा है तो सभी आबादी अगर नॉर्मल जनसंख्या पूछेगा परसेंटेज से अलग तो यूपी में ही होगी सब। 98 का राइट आंसर यहाँ पे पूछा है आपसे, चैंपियंस पोर्टल की शुरुआत 15 जून 2020 को की गई थी, तो ये किससे संबंधित है? तो चैंपियंस पोर्टल है ये संबंधित है ऑप्शन बी एमएसएमई सेक्टर से, और यहाँ एमएसएमई सेक्टर को ऋण प्रदान करने से संबंधित है चैंपियंस पोर्टल।
Ninety eight option B, champions portal. Next है, बीस सूत्रीय कार्यक्रम है ये कब प्रारंभ किया गया था? तो बीस सूत्री कार्यक्रम है ये ऑप्शन ए 1975 में प्रारंभ किया गया था। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय जनसंख्या स्थिरता कोष की स्थापना कब की गई थी? हंड्रेड का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थी सी 2003 में राष्ट्रीय जनसंख्या स्थिरता कोष की स्थापना है वो की गई थी। तो ये एसएसटी का mock test हो गया, mock test थ्री। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और वीडियो को शेयर आप ज़रूर करें सभी ग्रुप में अपने फ्रेंड्स के साथ में, और वीडियो को लाइक भी कर सकते हैं। और बाकी के टेस्ट पेपर आपको एसएसटी के मिलते रहेंगे और जैसे ही घटना चक्र की सीरीज़ है खत्म होगी उसके बाद यूथ के भी आपको mock test है वो मिल जाएंगे और बाकी जो हम लोग के इंस्टीट्यूट में चल रहे हैं वो भी mock test आपको मिल जाएंगे। तो आप इन सीरीज़ को फॉलो ज़रूर करते रहें। यहाँ से एग्जाम में आपके बहुत सारे सवाल हैं वो आने वाले हैं। चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Thank you.